Hindi में U P S C की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ I A S Hindi.
नमस्कार, StudyIQ I A S Hindi में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Manish Shrivastava और Mudde ki Baat कार्यक्रम में आज हम बात करने वाले हैं बेंगलुरु इंटरनेशनल एयरपोर्ट के Terminal two के बारे में। इसका हाल ही में उद्घाटन किया गया और यहीं पर एक सौ आठ फीट ऊंची नाद प्रभु केम्पेगौड़ा की मूर्ति का भी अनावरण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया है। तो ये जो पूरा का पूरा एयरपोर्ट अभी यहाँ पे क्रिएट किया गया है, जो कि बताया जा रहा है ये सौ प्रतिशत अक्षय ऊर्जा पर आधारित है। मतलब इसका तीस से पैंतीस दिनों के बाद ये जो है ऑपरेशनल हो जाएगा। अभी इसका उद्घाटन किया गया है, लगभग एक से डेढ़ महीने में इसको शुरुआत कर दी जाएगी। और साथ साथ बेंगलुरु जो है इसको ये जो एयरपोर्ट मिला है बहुत ही डिफरेंट एयरपोर्ट है ये। इसको इसमें हैंगिंग गार्डन है, बहुत सारे फीचर्स हैं, उनको भी देखेंगे। साथ साथ यहाँ पर एक मूर्ति का भी अनावरण किया गया है जो आप लोगों ने सुना हुआ है, केम्पेगौड़ा। जो केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, केम्पेगौड़ा मेट्रो स्टेशन है, केम्पेगौड़ा जो है बस स्टैंड है। अगर कोई बेंगलुरु गया होगा तो यहाँ पे केम्पेगौड़ा नाम बहुत चलता है। अब ये केम्पेगौड़ा कौन थे? तो नाद प्रभु केम्पेगौड़ा जो है इनको बताया जाता है कि ये असली संस्थापक थे बेंगलुरु के, और यहाँ पे उनको जो है एक तरीके से सम्मान दिया गया। उनकी एक सौ आठ फीट ऊंची मूर्ति भी बनाई गई और ये एक खास ऐसी मूर्ति है कि किसी शहर को किसी ने बसवाया होगा तो उसके नाम पर बनाई गई ये जो है सबसे ऊंची मूर्ति है। वैसे अगर हम बात करें तो भोपाल शहर के बारे में आपने सुना होगा, भोपाल में भी राजा भोज की एक मूर्ति है, वो भी जो है, लेकिन वो इतनी बड़ी नहीं है, लेकिन ये जो है Guinness Book of World Records में भी इसका नाम आया है। तो पूरी तरह से देखते हैं कि bengaluru airport में क्या चेंजेस आ गए हैं। अभी तक जो बेंगलुरु का एयरपोर्ट था और जो नया Terminal two ओपन हुआ है उसमें क्या क्या खास चीजें रहेंगी, उन सारी चीजों को देखते हुए केम्पेगौड़ा के बारे में भी मैं आपको बहुत सारी चीजें बताऊंगा। तो शुरू करेंगे आज का सेशन जिसमें हम बेंगलुरु के इंटरनेशनल एयरपोर्ट Terminal two के बारे में बात करेंगे, जो अभी से लगभग तीस से पैंतालीस दिन में ऑपरेशनल हो जाएगा। अभी यहाँ से कोई भी फ्लाइट नहीं उड़ रही है, लेकिन इसको अभी इनोग्रेट कर दिया गया, इसका उद्घाटन कर दिया गया है, उसके बाद ये चालू हो जाएगा। यहाँ पे बहुत सारे नए नए फीचर्स दिए गए हैं, एकदम गार्डन जैसा आपको जो है गार्डन इन टर्मिनल कहा जा रहा है इसको, कि भाई ऐसा लग रहा है कि भाई कोई टर्मिनल गार्डन के अंदर बनाया गया है, इसमें बैम्बू का इस्तेमाल किया गया है और अक्षय ऊर्जा पर आधारित है। तो सारी चीजें देखते हैं, बहुत ही भव्य इसको बनाया गया है, एकदम राजमहल जैसा ये नजर आएगा। ये यहाँ पे पूरा जो है यहाँ पे ग्रीनरी ग्रीनरी है, पूरे गार्डन्स जो है इसमें किए गए हैं। इसमें हैंगिंग जो है इस तरह की चीजें भी लगाई गई हैं, इसलिए इसको नाम दिया गया है हैंगिंग गार्डन, झूलता हुआ जो है यहाँ पर झूलता हुआ बाग है ये, जिसके जो पूरी अंदर इसके इंटीरियर में भी और एक्सटीरियर में भी पूरी तरह से यहाँ ग्रीन लश है, मतलब पूरी हरियाली है इसके अंतर्गत भी और बाहर भी। तो इसका जो है हाल ही में ग्यारह नवंबर के दिन उद्घाटन किया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। इसको देखेंगे काफी भव्य बनाया गया है इसमें, और यहाँ पर सभी तरह की जो चीजें हैं इस एयरपोर्ट को बनाने में बैम्बू का इस्तेमाल किया गया है। आप देखेंगे तो पूरा ये जो गोल्डन दिख रहा है इसमें बनाने के लिए बैम्बू मतलब बांस का उपयोग किया गया। वैसे आप लोगों को पता होगा कि बांस भारत में चाइना से आया है और ये जो है एक लॉन्गेस्ट ग्रास होती है, तो इसका उपयोग इसमें किया गया है। पूरा इको फ्रेंडली है। यहाँ पर जो है टेम्परेचर को भी मेंटेन करने के लिए जो है इस तरीके से बनाया गया है कि ये पूरी तरह से हरित ऊर्जा पे चलेगा, अक्षय ऊर्जा पर चलेगा। तो ये सारे इसके फीचर्स हैं। इस तरीके से इसको डिजाइन किया गया पूरा। इसको इंडियन जो एक स्टार्टअप है उसने जो है ये पूरा का पूरा इसकी फ्रेमिंग की हुई है। वैसे तो ये पूरा प्रोजेक्ट एक अमेरिकन कंपनी को दिया गया था, उन्होंने इस पूरे एयरपोर्ट को डिजाइन किया गया, लेकिन जो बांस का काम इसमें किया गया, बैम्बू का काम किया गया, वो एक इंडियन स्टार्टअप ने किया है। पूरी इस तरीके से इसको बनाया गया है। तो अगर हम इसके फीचर्स की बात करें तो आपको देखने मिलेगा कि ये दो चरणों में इसको पूरा किया जाएगा। अभी ये फेस वन होगा जो अभी एक डेढ़ महीने में इसको शुरू कर दिया जाएगा, और फिर बात होगी फेज टू की। तो हम देखते हैं इसके अंदर क्या क्या चीजें बताई जा रही हैं। तो अभी तक बेंगलोर का एयरपोर्ट काफी बिजी रहता है। वैसे इंडिया का सबसे बिजिएस्ट एयरपोर्ट की बात करें, सबसे ज्यादा व्यस्तम जो हवाई अड्डा है भारत का वो है इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जो कि आपका नई दिल्ली में है। दूसरा जो है छत्रपति शिवाजी महाराज के नाम पे जो है वो मुंबई का एयरपोर्ट है, और ये kempegowda इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहलाता है बेंगलुरु का। ये भी काफी बिजी रहता है, लेकिन इंडिया का सबसे ज्यादा आई जी आई है, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो यहाँ पर अभी कोई भी व्यक्ति जा, कहीं जाने के लिए कोई इंटरनेशनल फ्लाइट लेता है तो डिपार्चर में यहाँ पर चेक इन काउंटर्स मिलेंगे नब्बे। इसके अलावा सिक्योरिटी चेक लेन्स होंगी बाईस, और इमिग्रेशन, इमिग्रेशन मतलब आपको अपने वीजा पर जो है एक ठप्पा लगवाना होता है जब आप इस देश को छोड़कर, मतलब भारत से आप कोई दूसरे देश जा रहे हो तो वहां पे आपका एक इमिग्रेशन काउंटर होता है। तो यहाँ पर अभी छत्तीस जो है चालू हो जाएंगे, और दूसरे फेज में ये बढ़कर एक सौ तेईस, ये चालीस और इकसठ हो जाएंगे। इसके अलावा अराइवल प्रोसेस, जो कोई दूसरे देश से भारत आ रहा है या भारतीय ही कहीं दूसरे देश से गए हैं तो उनको भी जो है देने के लिए यहाँ पर इमिग्रेशन काउंटर बनाए गए हैं साठ, और ये फेस वन में है, और फेज टू में एक सौ तेरह हो जाएंगे। कस्टम्स हैंडबैग के लिए नौ काउंटर्स हैं, बैगेज क्लेम्स के लिए नौ हैं, और custom red lane inspection counter जिसमें कस्टम डिपार्टमेंट जो होता है वो पूरी चेकिंग करता है कि कोई किसी भी तरह की ऐसी चीज़ तो नहीं लाई गई है जिस पर टैक्स बचाया गया है। तो ऐसे दस काउंटर हैं, और ये फेज टू में उसको और बढ़ा दिया जाएगा। तो यहाँ पर फेस रिकग्नाइजेशन भी रहेगा, आपके चेहरे देखकर ही आपका बोर्डिंग जो है पास, आपको अलग से कोई भी अपना आधार कार्ड और ये सारी चीज़ें चीज़ें नहीं देनी पड़ेंगी, आपका फेस देखते हुए ही सारी डिटेल्स वहां पर आ जाएंगी। ऐसा ये डिजी यात्रा करके जो मिशन है उससे कई भारत के एयरपोर्ट में चालू हुआ है और यहाँ पर भी ये फीचर रहेगा। इसके अलावा इसको बनाने में पूरे पाँच हज़ार करोड़ रुपए की लागत से जो है इसको बनाया गया है, और इसकी हैंडलिंग क्षमता जो है अभी ढाई करोड़ से बढ़कर पाँच से छह करोड़ हो जाएगी। मतलब एक साल के अंदर इतने यात्रियों को ये पूरी तरह से सर्व करेगा। इसके अलावा बगीचे में टहलने जैसा अनुभव आपको मिलेगा, क्योंकि मैं बता रहा हूँ ये पूरा हैंगिंग गार्डन है कि ऐसा लग रहा है कि कोई एयरपोर्ट नहीं है, किसी गार्डन में एयरपोर्ट बना दिया गया है। और bengaluru airport पर सौ फीसदी अक्षय ऊर्जा का उपयोग हुआ, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अक्षय ऊर्जा का मतलब कि भाई ऐसी ऊर्जा का इस्तेमाल किया जा रहा है जो कि क्षय नहीं होगी, खत्म नहीं होगी, रिन्यूएबल है, जो मिलती रहेगी। तो उसमें सोलार एनर्जी का भी उपयोग किया जा रहा है, विंड एनर्जी का भी। तो इस तरीके से हरित ऊर्जा जिसको कहा जाता है, ग्रीन एनर्जी का यहाँ पे उपयोग किया जाएगा। इसके साथ ही साथ अगर हम बात करें तो वर्ल्ड का जो सबसे बड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वो है अटलांटा, यू एस ए का सबसे बड़ा है। भारत का मैंने आपको बता दिया इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है वो आपका कौन सा है, तो वो जो है आपका इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, छत्रपति शिवाजी के नाम पर मुंबई का है, बेंगलुरु का केम्पेगौड़ा है, गोपीनाथ बोरदोलोई का गुवाहाटी, ऐसे भारत में बहुत सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे शहीद भगत सिंह के नाम पे कौन सा एयरपोर्ट का नाम अभी हाल ही में रखा गया है। तो आप याद रखेंगे अटलांटा की मैंने बात करी है, अटलांटा विश्व का सबसे बड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है और सबसे बिजिएस्ट भी है अमेरिका के अंतर्गत। इसके अलावा जैसा मैंने आपको बताया, ये यहाँ पर एक मूर्ति का भी अनावरण किया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने, जिसको कहा जा रहा है statue of prosperity. Statue of prosperity का मतलब होता है समृद्धि का एक एक सूचक है। तो ये जो है इनके नाम पर एक सौ आठ फीट ऊंची जो है यहाँ पर जो है कांसे की मूर्ति बनाई गई है, जिसमें जो इनकी तलवार है वो चार हजार किलो की है। इसके अलावा इसमें स्टील जो है एक सौ बीस टन उपयोग किया गया है। कांसा जो ब्रॉन्ज होता है वो इसमें कॉपर और टिन का मिक्सचर होता है, मतलब C U plus S N का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा इसको बनाने में चौरासी करोड़ खर्च हुए हैं। ये जो है bengaluru airport के बाहर ही है। तो ये जो है नाद प्रभु केम्पेगौड़ा, जिनको बताया जाता है कि बेंगलुरु के ही संस्थापक थे, उनको जो है समर्पित ये इस तरीके की चीज दी गई है। तो ये वर्ल्ड बुक्स ऑफ रिकॉर्ड के अनुसार ये किसी शहर के संस्थापक की पहली और सबसे ऊंची कांसे की प्रतिमा है। और इसको जब प्रसिद्ध मूर्तिकार और पद्म विभूषण से सम्मानित राम वनजी सुतार ने प्रतिमा को डिजाइन किया है। इसके अलावा सुतार ने गुजरात में स्टैचू ऑफ यूनिटी और बेंगलुरु के विधान सौध में महात्मा गांधी का जो जो प्रतिमा थी उसका भी निर्माण इन्होंने ही किया था। और अनावरण से पहले राज्य भर में बाईस हजार से अधिक स्थानों पर मृत्तिका पवित्र मिट्टी एकत्रित की गई, जिसे प्रतिमा के चारों टावरों में एक के नीचे पवित्र मिट्टी को प्रतीकात्मक रूप से मिलाया भी गया है। तो ये भी एक महत्वपूर्ण चीज है। इतना बड़ा ये स्टैचू बनाया गया है, एक सौ आठ फीट का है और ये वर्ल्ड का टॉलेस्ट फीट है, जो कि ऐसे व्यक्ति के लिए बनाया गया हो जो जिसने कोई शहर बसाया हो। और इन्होंने कौन सा शहर बसाया, तो इन्होंने जो है बेंगलुरु शहर बसाया है। ये वोक्कलिगा समुदाय से बिलोंग करते हैं। कर्नाटक में लिंगायत समुदाय रहता है, उसके बाद जो दूसरा बड़ा समुदाय है वो उससे ये कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। तो यहाँ पर हम बात करते हैं कि कौन है नाद प्रभु। तो नाद प्रभु केम्पेगौड़ा विजयनगर साम्राज्य के शासक थे और उन्होंने पंद्रह सौ सैंतीस में बेंगलुरु की स्थापना की थी। ये ईयर बहुत इंपॉर्टेंट है, पंद्रह सौ सैंतीस, इस चीज को याद रखेंगे।
और साथ ही कन्नड़ भाषा में कई शिलालेख भी इन्होंने बनवाए हैं, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फीचर है। इसके अलावा पंद्रहवीं शताब्दी में उनका परिवार तमिलनाडु के कांची से कर्नाटक आया और विजयनगर साम्राज्य का शासन इन्होंने संभाला। ये वहां के सरदार हुआ करते थे। इसके अलावा इनको अगर हम देखते हैं तो पंद्रह सौ तेरह में केम्पेगौड़ा ने अप, अपनों की विरासत को संभाला और उन्होंने करीब छियालीस साल तक विजयनगर साम्राज्य पर शासन किया। और केम्पेगौड़ा ने पहले शिव गंगा रियासत पर जीत हासिल करी और उसके बाद डोमलूर को भी जीत लिया। डोमलूर पुराने bengaluru airport की सड़क पर स्थित है, जो अभी वर्तमान आप, आप बेंगलुरु देखेंगे। और अब वर्ष जो है पंद्रह सौ सैंतीस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उन्होंने बेंगलुरु किले का निर्माण किया और एक नया शहर बसाया, जिसके बाद उन्हें राजधानी येलाहांका जो हुआ करती थी वहां से बदलकर वो कहाँ ले आए थे, बेंगलुरु ले आए थे। तो वहां के एयरपोर्ट का नाम और बहुत सारी चीजों के नाम अगर बेंगलुरु जाएंगे तो उनके नाम पर मिलते हैं। आप देखेंगे तो बहुत सारी ऐसी जगह हैं जो वहां के संस्थापकों के नाम पे की जाती है, लेकिन इतनी बड़ी मूर्ति कहीं पर भी नहीं है। तो ये बेंगलुरु को ये सौगात मिली हुई है। इसके अलावा अगर हम बात करें ये किस समुदाय से बिलोंग करते हैं, तो ये आपके लिए एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है। वोक्कलिगा समुदाय से है। कर्नाटक के अंदर सबसे बड़ा समुदाय जो है लिंगायत समुदाय है। इनकी जो जनसंख्या है लगभग कर्नाटक में नौ प्रतिशत आबादी इनकी है। तो वोक्कलिगा शब्द जो है वोक्कू शब्द से उत्पन्न हुआ है, जिसका अर्थ फसलों से अनाज निकालना होता है। तो इस समुदाय का मुख्य पेशा कृषि ही रही है, तो ये एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व रहे हैं। इसके अलावा इस समुदाय के कुछ उप संप्रदाय भी हैं, जैसे गंगादी का दरस, नामधारी वोक्कलिगा, इसके अलावा मोरासु वोक्कलिगा, कुंचितस और नोना बसादी। इसके अलावा वोक्कलिगा कर्नाटक में मजबूत समुदाय में से एक है और इनकी कुल आबादी लगभग नौ प्रतिशत है। मैंने आपको बताया सबसे बड़ी जो समुदाय है वो लिंगायत है। इसके अलावा मैसूर की पूर्वी रियासत में भी वोक्कलिगा सबसे बड़ा समुदाय हुआ करता था। मैसूर जो आप पढ़ेंगे किंगडम्स के बारे में, वहां पर भी ये बिलोंग करता था। तो बेंगलुरु के अंदर ये बहुत बड़ा एयरपोर्ट अब चालू हो गया है, आ, मतलब इसको बना दिया गया है और ये ऑपरेशनल हो जाएगा thirty to forty five days के अंदर। और यहाँ बहुत सारी, अब देखा जाए तो बहुत सारी कनेक्टिविटी अब जैसे बढ़ाई जा रही है विदेशों में भी, क्योंकि भारत में अभी देखा जाए तो बहुत सारी इंटरनेशनल फ्लाइट्स आपको दिल्ली से मिलेंगी या मुंबई से मिलेंगी, तो बेंगलुरु पे भी धीरे धीरे, क्योंकि बहुत सारे विदेशी यात्री यहाँ पर आते हैं। और बेंगलुरु जो है अगर हम बात करें सिलिकॉन सिटी कहलाता है, सिलिकॉन वैली कहलाता है, यहाँ पे बहुत सारे स्टार्टअप्स हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी इस चीज़ को जो है यहाँ पर अनावरण के समय ये कहा कि बेंगलुरु ने इतना ज़्यादा जो है लोगों को रोजगार दिया हुआ है, तो यहाँ से इतने सारे स्टार्टअप्स हैं, इतनी सारी मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, तो लोगों का आवागमन होता रहता है। उसके लिहाज से ये जो सौगात थी बहुत ज़रूरी थी और ये इसको मिली है। इसके अलावा कोई भी डाउट्स हैं सोशल मीडिया हैंडल पे मुझसे जुड़ सकते हैं। लेक्चर की पी डी एफ यहाँ से डाउनलोड करेंगे और कोई डाउट आएगा तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताएंगे। Thank you very much for watching this. Have a great day.